और बीजेपी नेता Manjinder Singh Sirsa ने Jantantra tv से खास बातचीत की। उन्होंने कांग्रेस पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का गांधी परिवार उन्नीस सौ चौरासी के कातिलों से विशेष प्रेम है। उनको हमेशा गले से लगाकर रखते हैं, क्योंकि उन्हीं के कहने पर उन्नीस सौ चौरासी का कत्लेआम हुआ था। कांग्रेस ने फिर से अपनी चुनाव समिति के मेंबर के रूप में दर्जा देकर ये साबित कर दिया है कि कांग्रेस और गांधी परिवार कातिलों से कभी दूर नहीं रह सकते।
कांग्रेस का और गांधी परिवार का उन्नीस सौ चौरासी के कातिलों से विशेष प्रेम है। उनको हमेशा वो गले से लगा के रखते क्योंकि उन्हीं के कहने पर उन्नीस सौ चौरासी का कत्लेआम हुआ था। आज कल्पना कीजिए कि जगदीश टाइटलर जैसा आदमी जिसके हाथ सिखों के खून से रंगे हुए हैं, जो सबसे बड़ा सिखों का कातिल है, कितने हजारों बेगुनाह लोगों को मारने वाले लोगों को भी कांग्रेस ने आज फिर से अपनी चुनाव समिति का मेंबर के रूप में एक उसको दर्जा देकर ये स्थापित किया है कि कांग्रेस और गांधी परिवार कातिलों से कभी दूर नहीं रह सकते, क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी के कातिलों को अपने साथ रखने का एक ही बड़ा कारण है, क्योंकि उस कातिलाना जो साजिश थी उसके अंदर गांधी परिवार का रोल था। और हमेशा से वो डरते हैं कि अगर इन लोगों को अपने से दूर किया तो ये हमारे राज खोल देंगे, हमारे खिलाफ खड़े हो जाएंगे। और सिखों से इतनी नफरत, सिखों से इतना दूरी, सिखों के प्रति, सिखों के कातिलों से इतना प्यार, ये दर्शाता है कांग्रेस की मानसिकता नहीं बदली। वो सिखों की कातिल जमात उन्नीस सौ चौरासी में थी, लेकिन अपने मन से और सोच से आज भी वो सिखों की कातिल ही।